नमस्कार, गुड मॉर्निंग। आज की हमारी मेहमान ने उस्मानिया मेडिकल कॉलेज हैदराबाद से एमबीबीएस की पढ़ाई की। आप शुरू से ही कुछ नया करना चाहती थी, खासतौर पर बच्चों की सेहत के लिए। liver ट्रांसप्लांटेशन के क्षेत्र में आपकी महत्वपूर्ण उपलब्धियां रही। आपको प्रतिष्ठित doctor B C Roy award से सम्मानित भी किया गया। Please welcome doctor Neelam Mohan. Good morning.
Good morning.
Doctor साहब, क्योंकि आप पीडियाट्रिक liver स्पेशलिस्ट हैं, सबसे पहले तो यही जानकर हैरत होती है कि बच्चों को भी liver की बीमारियां हो सकती हैं।
जी बिल्कुल, बच्चों को भी liver की काफ़ी बीमारियां हो सकती हैं, लेकिन बड़ों से अलग होती हैं, थोड़ी कॉमन भी हो सकती हैं। जैसे वायरल हेपेटाइटिस, दूषित पानी से खाने से जो इन्फेक्शन हो जाते हैं, जिसे हम हेपेटाइटिस ए और ई कहते हैं, वो बच्चों में ज़्यादा होती हैं क्योंकि contamination of food and water से हो जाती हैं। और दूसरा हेपेटाइटिस बी और सी, ये भी जैसे एचआईवी स्प्रेड होता है उस तरीके से स्प्रेड होती है, तो गर्भवती माँ से बच्चों को आ जाती है, या कोई खून जो जैसे एचआईवी में अगर आपको ब्लड प्रोडक्ट्स कुछ कंटेमिनेटेड मिले तो उससे हो जाता है। ये तो कॉमन जो मैं बता रही हूँ, बट जो स्पेशल बच्चों में अलग होती है वो एक होती है अगर आप पैदाइशी कोई स्ट्रक्चरल डिफेक्ट हो, जैसे अगर हमारी पित्त की नली सही नहीं बनना, तो ये पैदाइशी एक स्ट्रक्चरल डिफेक्ट हो गया है। या आपका जिसे हम अंग्रेजी में मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स या जेनेटिक डिसऑर्डर्स कहते हैं, उसमें क्या होता है आपके कोई एंजाइम की कुछ कमी हो जाना, तो ऑब्वियसली वो बच्चों में होती है। कुदरत भी कभी-कभी कुछ सही करना भूल जाती हैं, तो इसीलिए हमें भगवान याद आता है कि ये ए प्लस बी सी होने के कारण वो A plus C is B हो जाता है, थोड़ा सा चेंज हो जाता है, तो उसके कारण भी liver डिजीजेस बच्चों में हो जाती है। लेकिन आजकल जो एक नई बीमारी जो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा हो जा रही है और जिससे हम काफ़ी स्ट्रेस हो रहे हैं, पहले हम सोचते थे कि इंडिया में बड़ी भूखमरी है, मैलन्यूट्रिशन है, इंटरनेशनल सीन्स पे सारे लोग मैलन्यूट्रिशन के ऊपर बात करते थे, और अभी अगर जब सर्वे हो रहे हैं तो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में सात से दस प्रतिशत बच्चे स्कूल्स में ओबीज कैटेगरी में है। अगर मैं ओवरवेट ले लूं तो वो तीस परसेंट से ऊपर हो जा रहे हैं। तो तीन में से एक बच्चा ओवरवेट और ओबीज हो रहा है तो उससे liver पे सबसे ज्यादा फर्क पड़ता है, क्योंकि ओबेसिटी से जो liver सेल्स होती हैं उस पे जाके फैट जम जाता है। और आपने इंडियंस में नोट किया होगा कि वैसे ओवरऑल हाथ पांव दुबले हैं लेकिन पेट मोटा है
और उससे liver पे असर पड़ता है,
तो वो सारा जो डिपॉजिट फैट है वो सारी liver पे ज्यादा जाती है।
पर डॉक्टर साहब थोड़ा बताइए व्यूअर्स के लिए आज सुबह सुबह कि liver मानव शरीर का सबसे बड़ा इंटरनल ऑर्गन है, तो इसका फंक्शन क्या है?
एब्सोल्युटली।
liver का फंक्शन बेसिकली ये होता है कि फर्स्ट ऑफ ऑल जो आप खाते हैं डाइजेस्ट फैट को, तो वो पित्त जो बनता है उससे फैट डाइजेस्ट होता है और एक स्टोर भी करता है। मैं 24 घंटे नहीं खाती हूँ, लेकिन मेरी बॉडी को, ब्रेन को तो बस ग्लूकोज चाहिए, उसे नहीं मालूम कहाँ से आएगा, तो वो स्टोर होता है liver में और वो कांस्टेंट जो ग्लाइकोजन है वो रिलीज करता रहता है ग्लूकोज के फॉर्म में, ताकि आपकी बॉडी को एक ग्लूकोज स्टोर मिले। तो स्टोरेज ऑफ द थिंग्स. और जो रिएक्शंस, केमिकल रिएक्शंस हमारे बॉडी में होते हैं उसको हम एंजाइम्स कहते हैं। वो एंजाइम क्या है? एक प्रोटीन है। तो काफ़ी प्रोटीन्स liver में बनते हैं। सबसे महत्वपूर्ण है खून रोकने की शक्ति। अगर हमें चोट लग जाए तो हम खून बहता नहीं रहेगा, तो एक क्लॉट आ जाता है और एक जो वो जो क्लॉट के फैक्टर्स है वो बनते हैं liver में। और दूसरा है मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म मतलब हम जो भी खाएं वो कहाँ पे मेटाबॉलाइज होती हैं। आंतों का काम है कि सिर्फ उसको लेके खून में करे, तो वो तो एब्जॉर्ब करती है, लेकिन जो मेटाबॉलाइज है वो या liver होती है या किडनी होती है। तो इसीलिए या आप यूरिन में या स्टूल में या आ, मल जिसे आप कहें आ, स्टूल, उसी में निकालेंगे। तो जो liver से डाइजेस्ट होता है वो स्टूल में निकलता है, और जो किडनी से मतलब कि मेटाबॉलाइज होता है वो यूरिन से निकलता है।
यूरिन के। पर डॉक्टर साहब, अब liver के बारे में हमें सुनने को मिलता है कि इसमें रीजनरेटिव एबिलिटी है, तो अगर खुदा ना खास्ता liver में कोई बीमारी आ भी गई तो अपने आप ठीक नहीं हो सकती फिर?
जी। लोग ये सोचते हैं कि भगवान ने तो दो किडनी दे दी लेकिन एक ही liver दिया, कंजूसी की।
जी।
नहीं, भगवान ने बिल्कुल कंजूसी नहीं की। liver भी इतना ज्यादा दिया है कि 60% ज्यादा दिया है। तो एक्चुअली देखा गया तो आपको डबल liver मिला है, लेकिन उस चीज का आपको रिस्पेक्ट करना चाहिए। जैसे दो किडनी है वैसे डबल liver है। तो उसमें क्या होता है कि जो liver में अगर फैट बन गया तो वो सेल काम नहीं कर रही है, तो वो जितना परसेंट फैट है वो liver डेड है उतना।
ओके।
और उसके बाद जब स्कारिंग हो गई, स्कारिंग को हम जैसे चोट भी लग जाए स्कार, उस स्कार में आपकी जान नहीं रहती है, ना आपको पेन होगा ना कुछ। सो सिमिलरली जो liver में स्कार आ जाता है तो वो काम नहीं कर रहा है, और अगर वो स्कारिंग बढ़ती गई बढ़ती गई तो इसे सिरोसिस कहते हैं। तो जो रीजनरेट करता है, जो वो एक हेल्दी सेल रीजनरेट करती है। हेल्दी सेल का मतलब कि जैसे मैंने आ, अपना liver का एक हिस्सा डोनेट किया आपको, मतलब अपने कोई जिसको, तो जो मेरा liver का पार्ट काटा है वो रीजनरेट करेगा क्योंकि वो हेल्दी liver था।
जी। ओके।
लेकिन अगर वो फैट था या स्कार्ड था तो वो रीजनरेट नहीं करेगा।
और जो डोनर है liver का वो लिविंग डोनर चाहिए?
नहीं, जो डोनर है मतलब कि अगर किसी का liver खराब हो जाए तो हमें पहले तो उसको दवाइयों से ठीक करते हैं, लेकिन कभी-कभी जैसे मैंने कहा कि अगर आपका 60% खराब हो जाए या सत्तर प्रतिशत खराब हो जाए तो बाकी का liver उतना कोप नहीं करेगा। तीन आदमी ड्यूटी करते हैं, एक आदमी छुट्टी ले लेता है, नो प्रॉब्लम, दोनों ओवर टाइम करते हैं।
दो संभाल सकते हैं,
दूसरा आदमी हाफ डे पे जाता है, तो अब ये डेढ़ पे बहुत ही ज्यादा स्ट्रेस पड़ रही है और अगर उनमें से एक बीमार हुआ तो कोलैप्स, करेक्ट, सेम liver है।
बिल्कुल।
तो जैसे ही आपका वो सिस्टम इतना डैमेज हो जाता है तो वो रीजनरेटिव कैपेसिटी गुमा देता है, बिकॉज आपकी वो liver स्कार्ड हो जाता है, गल जाता है, नेक्रोसिस हो जाता है, उसी तब पे liver फेलियर।
तो इसलिए इसका मतलब डॉक्टर साहब बहुत ज़रूरी है कि मैं समय रहते स्क्रीनिंग कराऊं, टेस्ट कराऊं कि अगर कहीं थोड़ी भी बीमारी है तो जल्दी पकड़ में आ जाए।
राइट। उससे पहले मैं डोनर की बात खत्म कर दूं। उसमें ये बोल रही थी कि डोनर दो किस्म के होते हैं। एक होता है brain dead donor. Brain dead donor को हम बोलते हैं कैडेवरिक डोनर। ये बहुत अच्छा आपने सवाल किया, क्योंकि अगर मैं यहाँ से उठ के जाऊं और ये सोचूं कि आज का की मैसेज मैंने पब्लिक को क्या दिया, तो वो ये दिया कि जो अंग है हमारे, उसे जब हम जीवित ना रहें तो हेवन में भगवान को उसकी ज़रूरत नहीं है, उसकी ज़रूरत यहीं लोगों को है। तो प्लीज़ अपने अंग दान करें, क्योंकि उस अंग दान से आप कितने लोगों के जीवन में आ, मतलब जी सकते हैं। तो that was one message. Sadly India में कैडेवरिक ऑर्गन डोनेशन की मतलब ए टू जेड में मैं तो बोलूं एक ही छोटी लाइन भी नहीं है, बीच की डंडी भी नहीं, क्योंकि ये लोगों को मालूम ही नहीं है कि आपके ऑर्गन डोनेट कर सकते हैं। Millions of road traffic accident होते हैं, इतने डेथ्स होते हैं, आपने कितने सुनते हो कि डेड। तो इसीलिए इंडिया में लिविंग रिलेटेड ट्रांसप्लांट्स होते हैं। लिविंग रिलेटेड का मतलब जो रिश्तेदार, आप खरीद नहीं सकते हो उनको। बहुत स्ट्रिक्ट लॉज है इंडिया के और हम बहुत प्राउड है इस चीज को बोलते हुए कि गवर्नमेंट इज एक्स्ट्रॉर्डिनरी स्ट्रिक्ट। आपका खुद का रिश्तेदार ही आपको डोनेट कर सकता है, चाहे वो liver हो या किडनी हो।
उसके लिए भी मैच कराना पड़ता है, मैचिंग होती है।
राइट, जो किडनी होती है वो ज़्यादा डिफिकल्ट है, उसमें एच एल ए मैचिंग और ये सब देखा जाता है।
यस,
liver शरीफ है, उसको सिर्फ ब्लड ग्रुप मैचिंग की ज़रूरत होती है।
अच्छा अच्छा,
और कभी-कभी हमने जैसे एक एबीओ इनकम्पैटिबल भी, जैसे आप देखेंगे कि इंडिया का फर्स्ट एबीओ इनकम्पैटिबल ट्रांसप्लांट भी हमने किया था, जिसमें कि बच्चा की ब्लड ग्रुप ओ था और नानी का ए था, तो वो यंग सी नानी थी 43 इयर्स की, उसका liver हमने दिया, तो मैच भी नहीं था। फिर भी आजकल नई तकनीक आ गए कि हम एबीओ मिसमैच ट्रांसप्लांट्स भी कर देते हैं, बट मेजॉरिटी अगर मुझे मैसेज देना हो तो मुझे सिर्फ ब्लड ग्रुप मैचिंग चाहिए और एचएलए नहीं चाहिए liver के लिए।
एब्सोल्युटली। और विज्ञान इतनी तरक्की कर गई है, और ये तस्वीर जिसमें आपने हाथों में एक छोटा सा बच्चा लिया हुआ है और बैकग्राउंड में लिखा है world smallest baby 2.1 kilogram and successful liver transplant.
जी। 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 जी।
This must be a very satisfying picture that when there is a disease today, with the help of the science we can cure it.
Ji, I think I am totally blessed बिकॉज़ uh, सबको uh, uh, मेरा ये सोचना है कि हम सबको एक कर्म है, एक ड्यूटी है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है और uh, खुदा ने लिखी है। एंड uh, जिसमें अगर uh, आप चुने जाते हो उस काम करने के लिए तो वो क्रेडिट पूरा मुझ पे नहीं जाएगा, क्रेडिट तो ऊपर वाले पर ही है, लेकिन मैं लकी थी कि मैं चुनी गई उस काम के लिए। तो ये वर्ल्ड का सबसे स्मॉलेस्ट लाइटेस्ट बेबी था, जिससे कि हम कह सकते हैं गिनी बुक्स में, और इसका मेडिकल लैंग्वेज में पब्लिकेशन भी एक्सेप्ट हो गई है। दो किलो का बच्चा था जिसको बहुत सिवियर डिजीज़ थी और दो महीने हमारे पास एडमिट थे और सक्सेसफुल ट्रांसप्लांट हुआ उसका।
पर डॉक्टर साहब, ताकि हमें liver ट्रांसप्लांटेशन की तरफ ना जाना पड़े, प्रिवेंशन पर हम जोर दें, तो जो स्क्रीनिंग की बात है, कौन सी उम्र में आप कहती हैं कि liver का टेस्ट कराएं हम?
जी। स्टार्ट मैं करती हूँ एक सिंपल सी बात से। मैं जितनी बार लोगों को मिलती हूँ और शायद Doordarshan में भी लोग कहते ए भगवान हमें डॉक्टर से दूर रखे, जरूरत ना पड़े आप, ये बहुत गलत एटीट्यूड है। आप समझ नहीं रहे हो कि डॉक्टर के पास इंडियंस तभी जाना चाहते हैं कि जब वो बीमार हो जाते हैं। क्यों? जब आपको भूख पूरी नहीं लगती है फिर भी आप एक सेट टाइम पे तीन टाइम खाना खाते हो। आप बोलते हो टाइम हो गया तो आप नहीं खाओगे तो बारह घंटे भी नहीं लगेगी। इसी तरीके से इंडियंस को एक्सेप्ट करना चाहिए कि prevention is also better than cure. कितने लोग ये सोचते हैं जो आपने कहा कि कुछ बीमारी होने से पहले कितने लोग अपने health चेकअप्स कराते हैं। माना कि health चेकअप्स एक एज के बाद हो, हर एक चीज, जैसे ब्रेस्ट के लिए आपको बोलते हैं कि 40 इयर्स के बाद मैमोग्राफी करो, गायनी की एक होती है, कार्डियक के आपके होते हैं, एनुअल चेकअप होते हैं। एजुकेटेड लोग क्या, अनएजुकेटेड लोग क्या, एवरीबडी डिफॉल्ट्स। डिफॉल्ट्स मतलब
liver, और खास तौर पे, खास तौर पे liver के प्रति हम ज्यादा लापरवाह हैं।
लापरवाही। तो उसके लिए चाहे वो बच्चे हों या कुछ, थोड़े चिन्ह होते हैं। क्या चिन्ह है सबको मालूम है। पीलिया तो हो जाए तो मुझे तो बोलने की जरूरत ही नहीं है, वो तो कोई भी बता देगा कि भाई ये पीलिया है, इसको liver की बीमारी है। बिसाइड्स दैट, अगर कोई आपको भूख नहीं लग रही हो, पेट बाहर आ जा रहा हो, या पाँव पे सोजिश हो, या पेट पे सोजिश लग रही हो, एंड ये सब चिन्ह भी बच्चों के अंदर हो सकते हैं, बड़ों में हो सकते हैं। जब हम बोलते हैं कि पेट पानी आ गया, सोजिश आ गई, भूख नहीं लगना एंड थकान महसूस होना, ये सब भी liver के चिन्ह हो सकते हैं। तो अगर आपको ऐसा लगता है तो तब करना चाहिए और रेस्पेक्ट करें कि liver को क्या चीज़ है जो प्रिवेंशन कर सकती है। आपको ये सुन के हैरानी होगी कि क्या liver को भी डिटॉक्सिफाई कर दे।
हाँ, खाने में ऐसे पदार्थ हैं कि liver को भी डिटॉक्सिफाई करने की जरूरत है, क्योंकि वो तो सारे पदार्थ की मेटाबॉलिजाइज कर रहा है। तो जो वेजिटेबल्स होती हैं, फ्रूट्स होते हैं, ये सबसे इम्पोर्टेंट होते हैं। नट्स हो गए, कैबेज, कॉलीफ्लावर, फ्रूट्स, ये सब हमको डिटॉक्सिफाई करते हैं। जो शुरू शुरू में एक इंडियन की जो मील होती थी, कितनी ब्यूटीफुल, सब दुनिया नज़र लगाती थी हमारे खाने पे कि एक में रोटी है वो कार्बोहाइड्रेट है, दाल है प्रोटीन है, सब्जी है vegetable that means vitamins and minerals है, एंड ये सब एंटीऑक्सीडेंट्स एंड डिटॉक्सिफाइंग।
जी।
लोग कहते हैं कि सात किस्म के पदार्थ थे, फ्रूट्स लेते थे, दही लेते थे, पनीर, ये क्यों? ये बड़े लोग बड़े समझदार थे, वो नानी के नुस्खे बेवकूफ़ नहीं थे। वो नानी सही कहती थी कि जब आप ये बैलेंस डाइट लेंगे, लेकिन आजकल के लोग सारी वेस्टर्नाइज डाइट पे पहुंच गए हैं, बैलेंस डाइट जैसी थी नहीं है। बच्चे की माएँ मुझे आके, मेरा बच्चा डॉक्टर साहब सब्जी नहीं खाता है, सब्जी के नाम पे क्या लेता है? आलू लेता है। अब मेरे को समझ नहीं आता है मैं किधर देखूं कि आलू ही सिर्फ सब्जी रह गई। कौन खाता है ना पत्ता गोभी, गोभी, मटर, पालक और कॉलीफ्लावर, गोभी, घिया, तुरई, टिंडा, ऐसे मुंह चढ़ाते हैं कि मैं ही हैरान हो जाती हूँ। तो किसकी गलती थी? क्या वो बच्चे की गलती थी या हमारी गलती थी? बुरा मत माने, बच्चे वही करते हैं थोड़ा बहुत जो हम सिखाते हैं। अगर एक बच्चा अडॉप्ट होके किसी और फैमिली में जाए, उसका खान पान कैसे होगा? उस फैमिली जैसे होगा।
बिल्कुल ठीक है जी।
ये तो, तो कहीं ना कहीं मैं माओ को बोलती हूँ और थोड़ी नाराजगी उनसे आ जाती, वो लोग कहते हैं, मैं ये बोलती हूँ कि बच्चे की गलती नहीं, शुरू में आप मेहनत करिए।
जी।
अगर आप बच्चे पे नौ महीने या साल के बच्चे नौ महीने से लेके छह महीने पे आप ऊपर के खाना शुरू करते हैं, नौ महीने से जब टेस्ट बढ़ जाती है, तब से दो ढाई साल तक मेहनत करेंगे तो आजीवन भर आप भी खुश रहेंगे और बच्चे की पत्नी भी खुश रहेगी।
बहुत खूब। डॉक्टर साहब, नॉन वेजिटेरियन डाइट और liver का क्या रिश्ता है?
नॉन वेजिटेरियन डाइट ऐसे नहीं है कि खराब है, बट जनरली बिकॉज आप सिर्फ अगर नॉन वेज खाते रहें तो उसमें आपको प्रोटीन मिल रहा है, लेकिन जो मैंने कहा था कि a good amount of you know the balanced diet में जो एंटीऑक्सीडेंट्स ज़्यादा हैं या प्रोटीन्स के साथ आपको विटामिन्स एंड मिनरल्स, वो सबका बैलेंस नहीं होता है। तो जो नॉनवेज भी खाते हैं तो मैं उनको ये बोलती हूँ कि आप सब्जी में मिला लें। काफ़ी लोग जैसे चिकन में आप उसके अंदर बच्चा नहीं भी खाया, थोड़ी सी सब्जियां डाल दें, दाल बनी है तो आप मिक्स्ड दाल बना दें, सब्जियां डाल दें। बच्चा स्मार्ट है तो आप सवा सेर बनिए, आप कटलेट बना दीजिए सब्जियों का, आप रोटी स्टफ कर दीजिए सब्जी की, आप उसकी दाल में डाल दीजिए।
जी। जी।
तो आपको भी देखना पड़ेगा और शुरू में मेहनत करेंगे तो आप हमेशा खुश रहेंगे।
तो डॉक्टर साहब, जैसे liver की जो बीमारियां हैं, चाहे फैटी liver की बात हो या फिर जैसा आपने liver सिरोसिस की बात कही कि स्कारिंग हो जाती है, ये खान पान से ही जुड़ी हैं।
नहीं, मैंने जैसे बताया स्ट्रक्चरल डिफेक्ट्स, आप पैदाइशी किसी चीज़ से डिफेक्टिव तो आपको उससे हो जाएगी, और आपको hepatitis A, E, B, C की इन्फेक्शन हो गई हो या जेनेटिक मेटाबॉलिक की हो, ऑटोइम्यून डिजीजेस, आपकी, आपकी फैक्ट्री आप ही को पराया समझ के आप ही के अगेंस्ट लड़ना शुरू कर देती है।
पर ये ऐसा क्यों होता है जो auto immune hepatitis induced liver cirrhosis, ये क्यों हो जाता है?
हम्म, वही दैट्स व्हाट आई सेड, जैसे कभी-कभी आपकी बॉडी अपने ही एक, अ, अ, बॉडी के अंग को पराया समझती है, तो आपको उसमें मेडिसिन देने पड़ते हैं जिसकी कि आपकी लड़ने की शक्ति कम करें, अपने ही liver से ना लड़े।
पर डॉक्टर साहब इसको पहचाने कैसे? क्योंकि कई बार पेशेंट्स ये भी कहते हैं कि जी मैंने तो तीन चार साल टेस्ट कराए, कुछ नहीं आया, एकाएक liver सिरोसिस हो गया।
राइट, ये तो एकाएक सिरोसिस नहीं हो सकता है। यूजुअली ये होता है कि ब्लड टेस्ट में जब तक आपको पता चले वो लेट हो सकता है। तो इसीलिए दो चीज कहते हैं कि हम liver से संबंधित ब्लड और अल्ट्रासाउंड। और आजकल एक नया अल्ट्रासाउंड आ गया है जिसको हम फाइब्रोस्कैन कहते हैं, वो भी एक अल्ट्रासाउंड है, लेकिन उसके अंदर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो liver के अंदर स्कारिंग भी डिटेक्ट कर लेता है।
अच्छा,
तो आपको सिर्फ liver बायोप्सी करने की जरूरत नहीं, उससे पहले भी आपको पता चल सकता है कि, अ, liver ठीक नहीं है।
पर डॉक्टर साहब फाइब्रोस्कैन में कई बार रीडिंग बड़ी जल्दी बदल जाती है, पाँच दस मिनट बाद कराओ तो रीडिंग ही अलग आ जाती है।
राइट, तो इसलिए वो मीन एवरेज लेते हैं, तो आपको सो मेनी रीडिंग्स लेती है प्रॉपर। बेसिकली उसका जो तकनीक है, एक वाइब्रेशन जारी है और वो जो वाप-, वापस आती है कितनी स्पीड से आ रही है वो देखना होता है। अगर आप उसका करने का तरीका गलत है तो नहीं आएगा, इसीलिए जो करते हैं वो एक मीन एवरेज लेते हैं, उनको काफी टाइम करना होता है और उसकी मीन रीडिंग दी जाती
तो डॉक्टर साहब मान लीजिए किसी को खुदा ना खास्ता किशोर अवस्था में liver सिरोसिस हो गया, आपने उसे दवाइयां दी या स्टेरॉइड्स आपने दिए, तो क्या उसको ताउम्र ट्रीटमेंट लेना पड़ता है या एक बार हमने दवाइयां ली तो वह व्यक्ति ठीक हो जाएगा, क्योंकि उसने तो अभी जीवन की शुरुआत की है, आगे चाहे घर बसाने की बात हो, क्वालिटी ऑफ लाइफ ठीक रहती है,
है। राइट, देखो liver सिरोसिस जब हो जाता है तो उसको हम कंपेंसेटेड और डिकम्पेंसेटेड कहते हैं। कंपेंसेट का मतलब है कि तीन में से एक आदमी छुट्टी पे है तो वो खराब तो है लेकिन वो फिर भी कंपेंसेट कर रहा है, ओवर टाइम कर रहा है। डिकम्पेंसेट मतलब अब डेढ़ से ज्यादा आदमी छुट्टी पे गए और वो दूसरे जो दूसरा वाला आधा आधा दिन आ रहा है, अगर कुछ हुआ तो वो डिकम्पेंसेट मतलब गिर जाएगा।
फिर ट्रांसप्लांटेशन की तरफ बढ़ रहे हैं।
तो डिकम्पेंसेट में आपको ट्रांसप्लांट की जरूरत है। कंपेंसेट में आप उन दो को सर पे बिठा के रखोगे, उनका ध्यान रखोगे, आप जैसे कि अल्कोहल से दूर रहोगे और डाइट हेल्दी रखोगे जिससे कि आपकी liver को अच्छा रहे, मोटापा आप अपने आप को आने नहीं दोगे। एक्सरसाइजेस इज वेरी इंपॉर्टेंट. हम सबको डिस्पाइट इतना हेक्टिक शेड्यूल रखते हुए मेरा, मैं साढ़े आठ से साढ़े नौ जिम एंड एक्सरसाइज करती हूँ, six days a week, six hours a week, चाहे कितना भी बिजी होने के कारण। So that sort of a spirit should be there कि वो भी जिस तरीके से आपकी बॉडी को खाने की जरूरत है उस तरीके से आपकी बॉडी को एक्सरसाइज की भी जरूरत है, चाहे वो वॉक हो, चाहे वो जिम हो, चाहे वो योगा हो, चाहे वो, so that is very important. तो और दूसरा ड्रग्स, ये इंडियंस की एक बहुत कमज़ोरी है कि ओवर द काउंटर, जिसे हम ओटीसी, केमिस्ट के पास जाके मुझे ये बीमारी है दवाई दे दो।
एक बहुत चर्चित दवा है, लोग ओवर द काउंटर दवा लेके liver की अपने आप शुरू कर देते हैं, कतई नहीं करना ये।
कैसे वो करें? बिल्कुल नहीं, क्योंकि आप ये बताइए कि एक डॉक्टर जो विद्या हासिल करने के लिए मतलब 10-12 साल लगा देते हैं, तब भी जाके एक्सपर्ट बनते बनते वो 35 साल से पहले एक्सपर्ट ही नहीं बन पाते हैं। और वो बेचारे 19 साल से हम लोग 18 साल पे मेडिसिन ज्वाइन करते हैं और तब से हमें करते करते 35-30 तक पढ़ते ही रहते हैं। तो वो केमिस्ट वो कैसे आपको बता देगा कि आपको क्या जरूरत है? तो ये क्योंकि आपको मैंने बताया कि जो दवाई आप ले रहे हैं वो भी तो मेटाबोलाइज liver में हो रही है। तो थोड़ी दवाइयां होती हैं जो बहुत कॉशियस हो, जैसे टीबी की दवाई, दौरे की दवाई और कैंसर की दवाई, ये सारी मेटाबोलाइज में आपको रेगुलर चेकअप करना होता है। तो रेगुलर चेकअप का क्या मतलब है? किसी को हम सिक्स मंथ्स कहते हैं, किसी को हम वन ईयर कहते हैं, लेकिन अगर पहले से liver कमजोर है तो हम थ्री मंथ्स भी कहते हैं। तो दैट इज वाई आपको प्रिवेंशन इज बेटर. ऐसे नहीं सोचिए कि आपको डॉक्टर से दूर, और जो आजकल की मेंटालिटी बन गई है, आ, मतलब कि एक डॉक्टर को भी कमोडिटी का दर्जा दे देते हैं, सोचते हैं कि पैसे से हमने खरीद लिया, but the attitude is also getting very negative. की जरूरत है
बिल्कुल, मानसिकता में कहीं ना कहीं बदलाव लाने की ज़रूरत है ताकि जो पेशेंट और डॉक्टर का रिश्ता है वो मजबूत हो सके। और जैसा डॉक्टर नीलम ने कहा कि पेशेंट डॉक्टर के पास सिर्फ क्यूरेटिव तौर पे ना जाए, प्रिवेंटिव तौर पे भी जाए, क्योंकि बात हमारी सेहत की है। हमने इस सेगमेंट में अब तक जाना कि क्यों liver इंपॉर्टेंट है, और जहां तक ब्लड ऑर्गन डोनेशन की बात है, ऑर्गन डोनेशन के प्रति हम लोग और सजग हों। और ब्रेक के बाद हम ज़रूर डॉक्टर नीलम आपसे जानना चाहेंगे आपकी स्कूलिंग और कॉलेज डेज के बारे में। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं। Welcome back. आज हम बातचीत कर रहे हैं डॉक्टर नीलम मोहन के साथ। डॉक्टर नीलम, आपने बताया कि विद्या का जिक्र किया था आपने कि डॉक्टर्स को बहुत मेहनत करनी पड़ती है। थोड़ा अगर आपकी स्कूलिंग के दिनों की बात करें तो आप तो हैदराबाद से थी, क्या यादें हैं उन दिनों की?
जी। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेरी स्कूलिंग हुई थी एक कॉन्वेंट स्कूल में, एंड कॉन्वेंट स्कूल के थोड़े फ़ायदे होते हैं। जैसे मैंने कहा बचपन से आपको एक डिसिप्लिन सिखाया जाता है, prayers are very important, going to church is very important, nuns रहती हैं, टीचर्स रहती हैं, तो वो एक माहौल काफ़ी अच्छा रहता है बिकॉज आप शुरू से ही दूसरों का रिस्पेक्ट करना और भगवान के प्रति थैंक्स करना, उनकी जो एटीट्यूड होता है वो कभी भी मांगने से ज़्यादा थैंक यू कहते हैं। तो जो मिला है उसमें हम खुश रहें और उसी के लिए पहले थैंक यू करें और हमेशा ना मांगते रहें। ये एक चीज़ आपको बचपन से समझ आ जाती है कि you have to be grateful for what you have. And स्कूल में ये था कि कॉन्वेंट स्कूल में क्लास में काफ़ी नंबर्स होते थे, हमारी क्लास में तो 50 प्लस स्टूडेंट्स होते थे, तो एक तरीके से हेल्दी कंपटीशन भी रहता था बिकॉज जितने ज़्यादा लोग हैं तो आगे आने की लिए आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती थी। तो I have very good memories. Exercise बहुत इंपॉर्टेंस दी थी, we used to do a lot of drills and all that stuff. तो एंड uh, थोड़ा सा फेवरेट थी, लेकिन मैं गाने में कमज़ोर थी। और एक uh, जो कॉन्वेंट स्कूल होता है उसमें क्वायर बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, you know singing and all that, और मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आती थी। I was very fond of dancing and dance मुझे बड़ा अच्छा आता था, लेकिन सिंगिंग नहीं आती थी। तो आप उस टीचर के आंख के तारे नहीं बनते थे जिससे आपको भी मोहब्बत थी और आप चाहते थे कि मैं इसके आंख का तारा भी बन सकूं। एक मेरी फ्रेंड थी वरा और एक मैं, and as luck would have had it, organic chemistry में मैंने पूरे कॉलेज में फिर ट्वेल्थ क्लास में टॉप किया और कॉलेज में मैं सेकंड आई थी और वो वरा जो मेरे साथ आउट हुई थी वो फर्स्ट आई थी।
हम्म।
So it was a good thing, but थोड़ी बदमाशी तो सब कर लेते हैं।
लेकिन फ्रेंडशिप ज़िंदगी में होनी ज़रूरी है और कई बार आप फ्रेंड्स को बचाने की कोशिश भी करते हैं।
जी जी, मैंने जैसे बताया फैमिली को तो आप चूज नहीं कर सकते हो, लेकिन जनरेशन से जो चीज नहीं बदली है, मैं मेरे बच्चों में भी देखती हूँ। अभी my elder son is 25 and younger son is 16, and उनमें भी एक बेपनाह मोहब्बत देखती हूँ अपने फ्रेंड्स के लिए कि वो एक बारी छोटे बेटे को कुछ पनिशमेंट मिली, मैंने कहा आपने क्या किया, कहता actually I I didn't do anything, लेकिन उसने किया, उसने कुछ चौक फेंका और मुझे कुछ हंसी आ गई। लेकिन वो जो एटीट्यूड होता है दूसरे को बचाने का, वो अभी भी नहीं बदला। तो तब मेरे को ख्याल आया कि मैं भी जब स्टूडेंट थी तो मैंने दूसरे को बचाया और मुझे पनिशमेंट बाहर मिली, लेकिन मैंने ये नहीं बोला कि मैंने नहीं किया था। और वही चीज तो फ्रेंडशिप इज समथिंग, मतलब कि आई थिंक बिना फ्रेंडशिप के जिंदगी अधूरी है, बिकॉज आप चाहो या ना चाहो जिंदगी में आपके पास, चाहे आप कोई भी हो, आपको फ्रेंड्स बहुत ज़रूरी है। बिकॉज एक फ्रेंड ही है जो आपका फिलोसोफर, गाइड, आप पे डांट भी सकता है, खुशी भी जिता सकता है, आप दिल की बात सब कुछ बोल सकते हो। तो अगर आपके पास फ्रेंड नहीं है तो आप कुछ मिस कर रहे हो, और आपकी health के लिए भी बहुत ज़रूरी है, बिकॉज वो एक अजीब सी खुशी, एक अजीब सी you know प्यार मिल जाता है। At the end of the day आजकल टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ गई है कि वापस से वो व्हाट्सएप ने सबको हमको वापस ला लिया है, जिसके जरिए before going to bed we are always trying to, मेरी फ्रेंड्स अब अमेरिका में है, हमारे पांच का एक ग्रुप था और वो अभी भी हम सब कनेक्टेड हैं। एंड uh, तो एक दूसरे को क्या हो रहा है मैसेज, और फ्रेंड्स आपको हेल्दी चीज समझाना चाहिए। अगर आप कुछ गलत कर रहे हैं तो वो आपको बोले कि ये गलत है, वो एक सच्चा फ्रेंड है। आपको हमेशा झूठी तसल्ली नहीं देनी चाहिए।
लेकिन फ्रेंड्स के साथ साथ अगर फैमिली की बात करें, आप तो इतनी प्रसिद्ध डॉक्टर हैं, लेकिन आपके माता पिता मेडिकल बैकग्राउंड से नहीं थे, तो तो अगर आपके चाइल्डहुड की बात करें तो क्या आप बहुत पैम्पर्ड चाइल्ड थी?
जी। जी, वो सिर्फ टेंथ क्लास पढ़े थे।
क्या आप पे शुरू से दबाव था कि आप डॉक्टर बने?
पैम्पर्ड के तरीके से तो मैं यही बताऊंगी कि काश मैं इतनी पैम्पर्ड ना थी, बिकॉज मेरा ये सोचना है कि आप एक टोटल बजट लेके आते प्यार मोहब्बत का, तो ओवरडोज शुरू में ना कर लें, क्योंकि फिर बाद में बड़ी सैक्रिफाइसेस एंड बड़ी कंपटीशन मिलता है, बजट होता है।
ये ये बड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है कि प्यार मोहब्बत का भी बजट होता है।
तो आ, मेरा बजट बहुत ओवर डोज में चले गया था बचपन में, इतनी ज़्यादा पैम्पर्ड थी आ, क्योंकि शायद my father was very fond of a daughter and my I have one brother जो मुझसे सिक्स सेवन ईयर्स बड़े हैं, सिक्स एंड हाफ। तो आ, उसके बाद everybody used to pamper me कि शायद उससे। एंड uh, बचपन में मैंने ये देखा था कि टू जनरेशन, उस जनरेशन में सिर्फ दो ही प्रोफेशन थे, एक डॉक्टर का और एक इंजीनियर का। लड़की होती तो वो ज़्यादातर डॉक्टर ही उससे उम्मीद की जाती थी। मेरे को बहुत शौक था कि मैं एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में जाऊं, शायद थोड़ा सा पावर मुझे अच्छा लगता था जब मैं देखती थी you know जिसे I S I P S के रहते थे। बट then आप uh, का एक एक ज़िंदगी में बचपन में एक पर्सन से आप बेहद मोहब्बत करते हो, हर चाइल्ड में वो मेरे फादर थे। That father was my dream, my vision, my love, मतलब सब कुछ मेरा मेरे फादर थे, क्योंकि मैं उनकी जान थी। और एक और चीज़ कहूँगी, जब आप किससे बेपनाह मोहब्बत करते हो तो आप कहते हो मेरे Jigar ka tukda, तो देखा Jigar is more important than दिल।
Jigar ka tukda देखा।
तो मैं दिल वालों से लड़ती हूँ कि दिल से ज़्यादा Jigar की ज़रूरत है, और मैं Jigar की रानी, Jigar की डॉक्टर हूँ।
हम्म, बहुत खूब।
<laughs>
पर ये आपने आपने कब अपने लक्ष्य बनाया कि जी आपने डॉक्टरी करनी है और फिर liver में स्पेशलाइज करना है, वो भी 80 के दशक में जब liver और liver ट्रांसप्लांटेशन का किसी ने सोचा नहीं था।
तो जी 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 सोचा नहीं था। एक्चुअली you know like मैं बचपन से जब uh, बड़ी थी, my father used to always tell me कि आप बहुत बड़ी डॉक्टर बनोगी, नेशनल लेवल पे जाओगी, इंटरनेशनल। तो मैं सोचती थी हाँ शुरू कर दिया अब ये तो अभी बोलते रहेंगे। और ऑब्वियसली मुझे लगता था कि हर बाप को लगता है कि अपनी बेटी बहुत बड़ी बनेगी and all, but he was a very religious person. He used to pray literally four to six hours a day कि मैं बहुत तरक्की करूँ। तो क्या होता है कि सबकॉन्शियसली ये आपने ये Dear Zindagi में जो मैं भी देखी है, मैं बाद में आऊँगी उस मूवी पर, सबकॉन्शियसली बचपन में जो कभी आपके साथ चीज होती है वो आपके जहन में चले जाती है, दिमाग में चले जाती है। तो मैं उस चीज से बड़ी बली हुई थी कि मुझे कुछ करना है, मुझे कुछ करना है, कोई नई चीज लाना है और डिफरेंट करना है। ये मैं किसी से बताई नहीं, किसी से शेयर नहीं करी, बट वो मन में रह गया था। <clears throat> वही चीज ये डियर Dear Zindagi जो शाहरुख खान की है, उसमें भी यही बताया गया है कि वो बचपन से उसके साथ कुछ हादसा होता है आलिया भट्ट के साथ, जो उसके जहन में बड़े तक चला जा रहा है।
यस।
वो बहुत सही है, वो किसी को समझ नहीं आएगा, लेकिन एज अ चाइल्ड आपकी मेमोरीज, तो वो मेमोरीज से मैं करी। तो तब नाइन्टीज़ में जब मैं एजुकेशन करी तो मैं देखी कि क्या इंडिया में नहीं है। तो तब liver ट्रांसप्लांट जैसे नाम की कुछ चीज़ ही नहीं थी। तो मैंने ट्रेनिंग फिर ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट में करी एंड मेरे मेंटर्स डॉक्टर एम के भान, वो वहाँ पे प्रोफेसर थे और अभी डीबीटी टेक्नोलॉजी में गवर्नमेंट मिनिस्ट्री का दर्जा सेक्रेटरीट में बहुत बड़े डॉक्टर होने के जा रहे साइंटिस्ट हैं। तो उन्होंने मेरा रिकमेंडेशन उसमें यूके में लिखा, because मैं बहुत ही सिंसियर डॉक्टर थी शुरू से। मतलब मैं एम्स में जब काम करती थी साढ़े सात से लेके साढ़े आठ बजे तक I was just obsessed about working and कोशिश करती थी कि जो लोग एक साल में करते हैं मैं कुछ उसको मतलब कि आधे साल में कर लूँ, ऐसे मेरा थॉट प्रोसेस था। वो इसलिए क्योंकि मेरा एक फाइव इयर्स का बेटा था जिसको छोड़ के मैं इंग्लैंड गई थी ट्रेनिंग के लिए, और ये कैसे कर पाई, तो ये सब इसलिए हुआ क्योंकि I am very grateful कि मैं इंडिया में हूँ। क्यों? क्योंकि इंडिया में एक जॉइंट फैमिली जैसा है। जो सुन रहे हैं मैं उनको बताना चाहूँगी कि हमें आ, मतलब कि ये बहुत ब्लेस्ड है हम कि जो हमको इन लॉज मिलते हैं, हमें उस उन्हें भी उनमें अपने माँ बाप का ही रूप देखना चाहिए और उन्हें भी उतना ही प्यार करना चाहिए जितने वो अपने बच्चों से करते हैं, तो तभी होगा। मैं बहुत खुशकिस्मत थी कि मेरी मदर इन लॉ की बहुत तमन्ना थी कि कोई डॉक्टर बने, तो उनके बच्चे नहीं बने तो उन्होंने एक बहू डॉक्टर ली, मेरे हस्बैंड डॉक्टर नहीं हैं, तो उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया। She was just 46 47 years जब मेरी शादी हुई, तो वेरी यंग।
और आपकी शादी काफी जल्दी हुई, तेईस साल की उम्र में।
यस आई
आपके हस्बैंड राजीव जी तो एक प्रसिद्ध एंटरप्रेन्योर हैं, तो क्योंकि जैसा आपने कहा डॉक्टर को पढ़ने में काफी समय लगता है, तो शादी के बाद आपको पूरा मौका मिला कि आप अपनी पढ़ाई पूरी करें।
जी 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 टेन इयर्स से ज़्यादा मैंने पढ़ाई की आफ्टर मैरिज एंड सैक्रिफाइसेस तो रहती हैं कि मैं ये नहीं बोलूँगी कि मैंने अपनी ड्यूटीज़ नहीं की, ड्यूटीज़ तो पूरी आपको करना पड़ता है, चाहे वो घर की हो बाहर की हो। कभी कभी ऐसे होता था कि मुझे याद है मैं दस बजे के बाद जब सब सो जाते थे दस ग्यारह, तब उठ के रात के तीन बजे तक पढ़ती रहती थी, फिर जाके सोती थी। तो आपको जब तक आ, और आप किसी से कंप्लेन भी कैसे करें? अगर मैं बोलूं कि मैंने ये किया तो क्यों कर रहे हो, मेरा अपना decision, so you can't complain.
आपका अपना डिसीजन था। But Dr. Neelam, mother, mothers watching this program would like to know, when you were pursuing higher studies in England, and that is after your marriage when you said you had a 5-year-old child, didn't you miss your children?
Yes, so I was very grateful to my mother. वो she came over with my son and she they spend quite a lot of time, दोनों मेरे साथ वहाँ थे, बैलेंस थे।
Balance.
तो फिर वो uh, तीन चार महीने वहाँ जाते थे, फिर थ्री मंथ्स, तो मैंने उसको वहाँ पे भी स्कूल ज्वाइन करा दिया था, but he was just five years old and यहाँ पर भी नर्सरी, बट उसको वहाँ के बच्चे अच्छे नहीं लगे और वो थोड़ा सा शायद दे यूज टू डोमिनेट और what ever happened, तो वो ज़्यादातर इंडिया में रहता था एंड फोर्टी परसेंट टाइम मेरे साथ वहाँ रहा। It was a balance. लेकिन मैं यही बोलूँगी कि स्पेशली अ विमेन को, जो चाहे मेन सुन रहे हैं वो मुझसे नाराज़ होंगे, लेकिन नाराज़ मत होइए, आप लोगों की भी बेटियां हैं। एक औरत को हमेशा ज़्यादा सेक्रीफाइस करना पड़ता है और ये सच है, क्योंकि वो उसे एक वाइफ की भी ड्यूटी करनी पड़ती है, एक माँ की भी ड्यूटी करनी पड़ती है, घर की भी ड्यूटी करनी पड़ती है और अपने प्रोफेशन की भी ड्यूटी करनी पड़ती है। हम ये नहीं बोल सकते हैं कि हम बेस्ट हैं प्रोफेशन में तो हम ये नहीं करेंगे, लेकिन इंडिया में जो एडवांटेज है कि आपको हेल्प मिल जाती है, खाने के लिए कोई हेल्प मिल सकता है, इसके लिए हेल्प, तो ये बहुत फ़ायदा होता है जो वेस्टर्न कंट्रीज़ में मेरे फ्रेंड्स को नहीं मिला, जो मुझे मिला। तो इसीलिए हम थोड़ा एक्स्ट्रा कर पाते हैं जो वो नहीं कर पाते हैं। लेकिन हंड्रेड परसेंट मेरा कोई माई बाप नहीं था कि मैं बोलूं कि कोई डॉक्टर्स थे, ये थे जिन्होंने मुझे किया। सब कुछ मुझे एक सजी हुई प्लेट में नहीं मिला, मुझे मेहनत अपनी पूरी करनी पड़ी। तो ये जर्नी जो थी इसमें बहुत सारे हर्डल्स थे, इसमें बहुत सारे सैक्रिफाइसेस थे। सैक्रिफाइस की मैं ज़्यादा अपनी फैमिली के साथ टाइम नहीं बिता पाई, बच्चे के साथ टाइम नहीं बिता पाई, या पार्टीज या घूमना फिरना भी ज़्यादा नहीं कर पाती थी, वेरी फ्यू आउटिंग्स करती थी, because मुझे हर एक टाइम अपनी प्लानिंग में लगी रहती थी कि सब कुछ करें। लेकिन end of the day dear Zindagi, काफ़ी खुश हूँ because जो मंजिल दी है, जो खुशियाँ तुमने हमें दी है, कितनों को ये नहीं मिले, कितने और को रिकॉग्निशन नहीं दिया। तो मुझे काफ़ी ग्रेटफुल हूँ इस ज़िंदगी से कि मुझे एटलीस्ट रिकॉग्निशन मिली, आपके पीयर्स ने आपको पहचाना, आपके कॉलेज ने आपको पहचाना, तो ये बहुत सेटिस्फाइंग है। और रॉबर्ट फ्रॉस्ट का कहना है miles to go before I sleep, अभी बहुत कुछ करना है मुझे, शायद ये शुरुआत ही लग रही है मुझे। एट फिफ्टी इयर्स में मुझे लगता है कि अभी ये बहुत कुछ करना है।
Osmania medical college Hyderabad की आप पहली महिला थीं जिन्हें डॉक्टर बीसी रॉय पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
जी,
तो बहुत बड़ी उपलब्धि है। और जैसा आपने कहा miles to go before, before I sleep, that's the adage. तो खाली समय जब मिलता है तो आपको movies देखने का शौक है?
सबसे ज़्यादा मेरे घर में ऐसी होती है, जब मैं भी मैं थकी भी हूँ, तब भी रात के 10 बजे अगर मुझे एक मूवी मिल जाए and I like to go and see I am not much of सिर्फ न्यूज़ देखती हूँ, टीवी का मैं सीरियल्स बिल्कुल नहीं देखी हूँ। राइट फ्रॉम बचपन से अभी तक I have not been addicted to TV serials और एनीथिंग लाइक that. सिर्फ न्यूज़ देखते हैं और आजकल तो न्यूज़ इज़ क्वाइट हैंडी, आपको मोबाइल में ही चलते चलते न्यूज़ मिल जाती है। So the only thing which I am fond of is movies. मैं बिल्कुल पसंद नहीं करती हूँ कि कोई मूवी मुझसे मिस हो and I like to see it in theatres and mostly night shows में ही जाती हूँ ताकि काम डिस्टर्ब ना हो।
अब जब आप बच्चों की डॉक्टर हैं, सिर्फ शराब ही कारण नहीं है, आपने कहा कि और भी कारण है।
जी। जी, कारण है, इतने सारे कारण जो हमने बताए हैं। मोटापे से दूर रहिए, अननेसेसरी ड्रग्स मत रहिए, वैक्सीनेशन लगाइए, हेल्दी डाइट लीजिए, एक्सरसाइज का ध्यान रखिए, ये सब आप सब बेटर करेंगे।
ये जो वैक्सीनेशन की आपने बात की, तो liver के लिए वैक्सीन उपलब्ध है?
जी, दो वैक्सीन जो liver के लिए हैं, अब सबको लगानी चाहिए, चाहे वो बच्चे हों या बड़े हों। हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस बी एक एचआईवी से ज़्यादा प्रॉब्लम है इस कंट्री में। Almost three and half percent people in this country, जो वन बिलियन से ज़्यादा 1.2 बिलियन हमारी पॉपुलेशन है, उसमें हेपेटाइटिस बी है। तो हमें वैक्सीन लगानी चाहिए हेपेटाइटिस बी के अगेंस्ट। और हेपेटाइटिस ए की वैक्सीन स्पेशली बच्चों में ज़रूरत है। हेपेटाइटिस ए दूषित पानी व खाने से होता है, तो उससे आप जब वैक्सीन लगा लेते हो तो उससे बच सकते हो।
और वैक्सीन की फ्रीक्वेंसी क्या है, चाहे वो ब्लड बॉर्न हेपेटाइटिस बी हो या पानी वाला?
बी की वैक्सीन तीन लगती हैं। गवर्नमेंट आजकल काफ़ी जगह पे फ्री वैक्सीन मिलते हैं। ज़ीरो वन सिक्स मतलब ज़ीरो मतलब अगर आज मैंने लगाया, वन मतलब एक महीने बाद, सिक्स मतलब छः महीने बाद। और हेपेटाइटिस की दो, ज़ीरो और सिक्स। और हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन काफ़ी चीप है, कुछ एक्सपेंसिव नहीं है, तो प्लीज़ आप लगाएं। That is a very good thing to prevent yourself from the vaccine.
तो डॉक्टर साहब बता रहे थे जब आप पढ़ाई कर रहे थे हायर स्टडीज, तब एक तरह से आप डबल शिफ्ट करते थे, एक शिफ्ट तो क्लिनिकल और दूसरा रिसर्च के लिए।
जी। जी। जी।
तो जब liver और liver की बीमारियों की बात आती है और प्रिवेंशन की बात आती है, कौन से ऐसे अनसुलझे सवाल हैं जिस पर आपको लगता है कि शोध करना जरूरी है?
जी। राइट, एक्चुअली तब जैसे आपने बताया मैं एट टू फाइव अपना क्लिनिकल करती थी और five thirty to nine nine thirty तक मैं रिसर्च वर्क में लगती थी, बिकॉज तब मैं ज़्यादा रिसर्च हेपेटाइटिस बी पे कर रही थी और liver की uh, जो ट्रांसप्लांट uh, जिसके लिए होता है मेटाबॉलिक डिजीजेस, उस पे ये दो पे टू इयर्स ज़्यादा करी थी। आई थिंक जो आजकल लोग सोच रहे हैं कि स्टेम सेल बड़ा तहलका है, लेकिन ये कुछ हुआ नहीं। मतलब कि स्टेम सेल्स पे हम जो सोच रहे थे या liver सेल्स ट्रांसप्लांट के बारे में जो सोच रहे थे, जितना भी कहें लास्ट एक जनरेशन से ज़्यादा रिसर्च चल रही है, लेकिन अभी उतना हुआ नहीं। आई थिंक उस पर अभी बहुत रिसर्च बाकी है। तो जो रिसर्च होती है, लोग सोचते हैं रिसर्च का मतलब होता है ट्यूब्स लेके बैठ जाएं आप और माइक्रोस्कोप लेके बैठ जाएं, सिर्फ वो रिसर्च नहीं है।
अच्छा,
आम लोगों को मैं ये बताना चाहूँगी कि रिसर्च का मतलब ये होता है क्लिनिकल भी। क्लिनिकल रिसर्च का मतलब अगर मेरे पास सौ मरीज आए हैं जिनका liver फेल हुआ है, तो वो कौन से ब्लड टेस्ट पे वो बच पाए, कितने पे नहीं बच पाए, क्या, तो उसे हम क्लिनिकल रिसर्च भी कहते हैं। तो जब तक हम वो एक दूसरे के एक्सपीरियंस लिखते नहीं हैं, तो जैसे अगर पूरे वर्ल्ड में हम देखें तो हम 10 सेंटर्स मिल जाते हैं और दस हज़ार बच्चों में देखा गया कि अगर ब्लड ग्रुप इतना आ जाए तो वो डैमेज हो गया, तो उसे हम क्लिनिकल रिसर्च करते हैं। और फिर एक ड्रग्स होती है कि आप, आप ड्रग्स को पहले एनिमल्स में स्टडी करते हो, फिर फेज ट्रायल करते हो जिसमें हम phase one, phase two, phase three बोलते हैं। फेज थ्री ड्रग्स के ट्रायल देते हैं, तो वो साइन करके आप देखते हो कि कौन सी ट्रायल्स होती हैं, तो ये सब रिसर्च होती हैं। तो मुझे जैसे लगता है कि जो मुझे इंटरेस्ट है करने में वो रहेगा clinical research and to see to work a little more on things like ये जो स्टेम सेल्स है और उस पर I am not sure कि नेक्स्ट टेन इयर्स में कुछ तहलका मचेगा, but there is lot more to do in that.
क्या बज़वर्ड क्या हो सकता है liver के क्षेत्र में? कल्पना अगर करें ब्रेनस्टॉर्म, अगर स्टेम सेल्स नहीं तो क्या बज़वर्ड हो सकता है?
Well, buzzword ये होगा कि जैसे आपकी किडनी में एक डायलिसिस जैसी चीज है, liver की डायलिसिस मशीन निकली है, लेकिन वो मश, जो डायलिसिस कॉस्ट करती है वो डेढ़ लाख की एक डायलिसिस होती है, और वो उसके बावजूद भी आप सिर्फ टेम्प्रेरी इफेक्ट गेन कर पा रहे हो, उसके बाद भी आपको ट्रांसप्लांट की जरूरत पड़ती है। तो जो नेक्स्ट चीज हो सकती है वो ये है कि अगर हम ये जो liver सेल्स हैं उसको किसी तरीके से समझ लें कि बाहर उसको कितने सेल्स आपको बॉडी में देने चाहिए जो अंदर जाके ग्रो करें, और इतना, क्योंकि अभी जब हम liver सेल्स देते भी हैं तो वो आफ्टर सम टाइम मर जा रही हैं, थोड़े महीनों के बाद वो नहीं रह पा रही हैं, तो liver ट्रांसप्लांट ही करना पड़ रहा है। अगर हमें ये पता चल जाए कि कितने liver सेल्स से हम उस चीज को रीजनरेट कर पाएं, तो that is going to be a very important thing कि वो क्यों मर रही हैं, वो क्या रिएक्शंस हैं, और ये काफ़ी रिसर्च इस पे चल रही है। Next two decades I think will be a very major thing that will happen कि बिना ट्रांसप्लांट के भी अगर आप सेल्स इन्फ्यूज कर दें और आपको उस सेल से पता चल जाए, और ब्लड टेस्ट ही हम इतना कर दें कि ब्लड टेस्ट से ही मैं बता दूं आपको कि आपको सिरोसिस कितना हो रहा है, या आ, आ, जिस तरीके से हम बता रहे हैं कि स्कैन्स में बता पाएं कि ऑलरेडी कितना डैमेज हो गया। तो ये सब रिसर्च हो रही है और जो हमने कभी सुना भी नहीं था ट्रांसप्लांट के जब हम स्टूडेंट्स थे, और अब तो हम आ, महीने के आ, साल के हम साढ़े तीन सौ ट्रांसप्लांट करते हैं।
जी। और स्ट्राइक रेट कैसा है, success rate?
साढ़े तीन सौ Trans success rate is बच्चों में 92 percent one year and overall survival है। तो इतना ज़्यादा सक्सेस रेट कि अब हम वर्ल्ड सिनेरियो में हैं कि हम इतना ट्रांसप्लांट का सक्सेस रेट दे रहा, लेकिन हमेशा ये ग्लास आधा भरा है, आपको लगता है कि थोड़े नहीं बचेंगे लेकिन ये बचेंगे। तो ट्रांसप्लांट के बाद भी लाइफ बहुत ब्यूटीफुल है। तो ऐसे नहीं है कि ट्रांसप्लांट के बाद आपकी कोई जिंदगी नहीं है। माउंट एवरेस्ट पे चढ़ गए हैं जिन्होंने ट्रांसप्लांट किया है, उन्होंने बच्चे भी पैदा कर दिए। तो बोथ हिंदू और मुस्लिम दोनों में है कर्म एंड ड्यूटी। तो आप अपना कर्म करिए कि अगर आपको लगता है कि बच्चे को ट्रांसप्लांट करना है, आप कौन होते हो डिसाइड करें कि 40 साल बाद कि ये बच्चे की क्या जिंदगी रहेगी, आप उसे उतना तो जिंदगी दीजिए।
और एक करम डॉक्टर साहब दोबारा रीइंफोर्स कर रहा हूं जो आपने कहा था कि अभी भी डोनर की कमी है, तो अगर यहाँ हम ऑर्गन डोनेशन के प्रति और अवेयर हो जाएं तो जो आप कह रहे हैं आधा गिलास वो पूरा भी भर सकता है।
जी जी बिल्कुल। ये जो लिविंग रिलेटेड होते हैं, जो आप अपने को किसी को डोनेट करते हैं, अगर कैडवर ऑर्गन्स बढ़ जाए हमारे कंट्री में, वेस्टर्न कंट्री में 90 टू 95 परसेंट कैडवर होते हैं और 5 टू 10 परसेंट लिविंग रिलेटेड होते हैं, और इंडिया में 95 टू 97 परसेंट लिविंग रिलेटेड होते हैं, 2-3 परसेंट कैडवर होते हैं।
तो डॉक्टर साहब, medanta मेड सिटी गुरुग्राम में जिस विभाग की आप डायरेक्टर हैं उसमें पीडियाट्रिक liver की बात है, ट्रांसप्लांटेशन की, और साथ ही गैस्ट्रो इंटेस्टिनल डिजीजेस, तो क्या ये गैस्ट्रो का और liver का भी फिर बहुत स्ट्रांग रिलेशन है?
जी बिल्कुल। टू बी ऑनेस्ट मैं liver के लिए बहुत प्रसिद्ध हुई हूँ, लेकिन मेरा कंट्रीब्यूशन liver और गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी में इक्वल रहा है। गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी का मतलब आपकी आंतों से संबंधित, और चाहे वो पैनक्रियाज हो, इंटेस्टाइन हो, डायरिया हो, बच्चों को पेट दर्द हो, उल्टी हो, तो फलना फूलना नहीं हो, ग्रोथ नहीं हो रही, इस पे बहुत ज़्यादा काम किया है मैंने। और स्पेशल पूरी इंडिया में हमने एक जो studies मोटिलिटी, मैनोमेट्री वर्क ये सब कहते हैं, वो ये देखने के लिए कि क्या चीज़ है जो आप कभी वॉमिटिंग नहीं पसंद समझ पाते कि क्यों हो रही, तो वो सारा चीज़ का काफ़ी रिसर्च करते हैं हम और उसको करते हैं। इनफैक्ट मुझे खुशी होगी आपको बताने की कि पूरी इंडिया में पहला डिपार्टमेंट, पहले जिन्होंने आ, मतलब डॉक्टर त्रेहान की मैं thank you करूंगी, because काफ़ी लोग हैं बच्चों के डिपार्टमेंट ज़्यादा आपको पैसे जनरेट नहीं करके दे सकते हैं, प्राइवेट सेक्टर्स में भी वो मसा ब्रेक इवन भी नहीं लेते हैं, लेकिन मैं चाहती थी कि एक कंप्लीट डिपार्टमेंट बने जिसमें बच्चों की आंतों और Jigar की ए से लेकर जेड तक तरीका हो। तो वो चीज़ इंडिया में पहली बार एक डिपार्टमेंट किया जिसमें हम 11 लोग काम कर रहे हैं सिर्फ इतने से हिस्से में, और इतना कुछ काम है, क्योंकि जब आप चाहती हो कि आप परफेक्शन करें ए टू जेड, तो मैं जब एम्स में काम करती थी बहुत अच्छा लगता था मुझे, लेकिन इतना एंड में दुख होके रोना शुरू हो जाती थी कि कभी ज़िंदगी में मैंने एक रुपया घर नहीं लाती थी, उल्टा अपनी पूरी पॉकेट मनी भी लगाती थी, क्योंकि आ, आ, इंडिया एक ऐसी कंट्री थी कि you know there is both rich and poor, हम सबको थोड़ा डोनेशन करना चाहिए। और काफ़ी जो अच्छे लोग हैं वो बिलीव करते हैं कि वन परसेंट ऑफ your earning, और गवर्नमेंट ने जो सी एस आर भी निकाला ये बहुत अच्छी चीज़ है, लोगों को आना चाहिए, जिसमें से ये health पे भी हो, इंश्योरेंस हो। और मुझे लग रहा है कि नेक्स्ट टेन फिफ्टीन ईयर्स में आप देख लें, अभी भी मेरा भारत महान, क्योंकि हमने एक अमेजिंग मेडिकल टूरिज्म किया है।
जी।
अभी मेरे पास आ, पूरे ट्रांसप्लांट्स के लिए आ, पाकिस्तान से गवर्नमेंट भेजती है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से ट्रांसप्लांट्स आते हैं, उन्होंने मुझे फेलिसिटेट किया, अवार्ड दिया है कि मैं उनको सेम रेट पे करते हैं at a very low cost.
जी।
उसी तरीके से हमारे पास अफ्रीका से, नेपाल से, बांग्लादेश, श्रीलंका, इंडिया सबसे आते हैं डिजीजेस, और हमारी कोशिश होती है कम से कम कॉस्ट पे उनका ट्रांसप्लांट।
जी।
तो वो जो चीज़ है उसके लिए आपको चाहिए सपोर्ट ऊपर से कि भाई ये रॉबिनहुड स्टाइल बच्चों को आपको करना है। मेरा तमन्ना है, जो आपने पूछा नेक्स्ट क्या करेंगी, मुझे नहीं डाउट है कि ये हो पाएगा, बट किसी ने कहा है कि पाइसियन हूँ मैं, मार्च बॉर्न, तो पाइसियंस बड़े ड्रीमर्स होते हैं, तो ड्रीम मुंगेरी लाल के सपने थोड़े <laughs> तो ड्रीम करती रही और पता नहीं कैसे मेरे ड्रीम्स हमेशा बस चलते चलते गए। बचपन में ड्रीम किया डॉक्टर बनो, फिर ड्रीम किया कि एक गैस्ट्रो की बन जाऊं, फिर ड्रीम किया liver ट्रांसप्लांट करूं, तो फिर ड्रीम किया डिपार्टमेंट बनाऊं। तो अभी तक इतनी रहमत रही है, सब कुछ हुआ है, लेकिन बहुत मेहनत लगी है। अब कंफ्यूजन है कि और ड्रीम करूं या खुश रहूं जितना कुछ है, बट एक छोटा सा ड्रीम है, अगर कभी सच हो जाए कि कोई कोई एक ऐसे मिल जाए जो बच्चों का हॉस्पिटल इस्टेब्लिश हो, मतलब कि उस जगह पे सब कुछ बच्चों की सैवी हो और तीस परसेंट फ्री हो, कुछ उसमें से इतना ही ब्रेक इवन हो, लेकिन ए टू जेड हो।
तो जैसे आपके हस्बैंड प्रसिद्ध एंटरप्रेन्योर हैं, कभी आपने सोचा है कि एक दिन डॉक्टर नीलम खुद एक अपना अस्पताल खोलें, एंटरप्रेन्योर बन जाएं?
जी। वेल, उसमें ये सोचा था, लेकिन उसमें कभी ऐसे लगता है कि मेरे को भगवान ने बहुत कुछ क्लिनिकल स्किल्स दिए हैं, तो मैं एडमिनिस्ट्रेटिव में ट्वेंटी परसेंट अपना लगाना चाहती हूँ, सेवेंटी परसेंट और उसमें जाना चाहती हूँ clinical work, because that is my strength. कि एक कभी-कभी किसी मरीज को देखकर ही मैं बता देती हूँ कि क्या प्रॉब्लम हो रही हो और कभी थोड़े टेस्ट, तो ये क्या है, ये मैं नहीं हूँ, ये वो है जो एक कनेक्शन हो जाता है कि मैं कैसे, कभी-कभी मैं खुद हैरान होती हूँ, हम दस जने देखते हैं और मैं बोलती हूँ उसको ये निकलेगा और वो निकलता है।
पर ये बताइए डॉक्टर नीलम, क्योंकि आपके मरीज अधिकांश बच्चे हैं, छोटे बच्चे, मासूम बच्चे, और जब मान लीजिए कोई भी उन्हें बीमारी हो जाती है और गंभीर बीमारी भी हो जाती है, आप अपनी मेंटल health का ध्यान कैसे रखती हैं? क्योंकि किसी को भी तकलीफ ना आए, बच्चों को तो बिल्कुल भी ना आए।
Right, to be honest lately मैं बहुत स्ट्रेस रहने लगी हूँ because uh, आजकल अभी तक लास्ट फोर फाइव इयर्स से पहले मैंने ऐसे देखा नहीं था। जो पेशेंट्स और डॉक्टर्स का रिलेशन था बहुत हेल्दी रिलेशन था, हमेशा एक थैंक यू, एक ग्रैटिट्यूड, चाहे वो फूल हो चाहे वो कार्ड हो, कितने देते हैं। आप पूरी रात भी लगे रहते हो पेशेंट के साथ, फ़ोन पे हम लगे रहते हैं, सोना नहीं एंड ऑल, बट कितने लोग हैं जो आपको वो ये सोचते हैं कि आप एक कमोडिटी है, वो ये सोचते हैं कि भाई इनकी तो फीस आठ सौ रुपये दे दी, इसको ले लिया, ये इसका पाँच दस मिनट मेरा है, और वो उस टाइम में अगर आप उनको दो मिनट एक्स्ट्रा नहीं दो तो वो कंप्लेन, मतलब जो एटीट्यूड हो गया है उससे काफी स्ट्रेस होता है, दुख होता है।
But as somebody who's always been uh, overcoming the challenges and is a solution provider, Dr. Neelam Mohan, <clears throat> how to restore that beautiful patient-doctor relationship?
मैं सोच रही हूँ कि थोड़ी बहुत एक किताब लिखी जाए इस पे, जिसमें देर इज सो मच.
Hmm.
मैं जो मेरे डिपार्टमेंट का मोटो है, अगर आप जाएँगे और किसी डॉक्टर जो मेरे अंडर काम कर रहा है और वो जो लिखा हुआ है मोटो क्या है, उसमें हमने मोटो पहला रखा है every child is our child, जिसका मतलब ये है कि ये आपका बच्चा नहीं है, ये हमारा बच्चा है। अगर मैं ये सोचूं कि ये हमारा बच्चा है तो मैं उसके लिए वही करूँगी जो मैं अपने बच्चे के लिए या अपने भाई के या अपने बहन के या अपने रिश्तेदार, तो ये मेरा एटीट्यूड रहना चाहिए। सिमिलरली आपका भी मेरे प्रति वही एटीट्यूड रहना चाहिए कि मैं भी इंसान हूं, मुझे भी स्ट्रेस है, मुझे भी, तो अगर so that sort of a connection आना चाहिए, compassion, Compassion होना चाहिए, दोनों में प्यार मोहब्बत उतना ही होना चाहिए।
Compassion, compassion needs to connect.
एक पे, हम दोनों, इट इज नॉट पॉसिबल कि हम सारा टाइम फोन उठा पाए आपका, लेकिन अगर आप मैसेज करें, कनेक्ट रहें, तरीके हैं, तो उस तरीके से हम सब एक, एक डिसिप्लिन में हम सब चलें तो परफॉर्मेंस बेटर होगी। क्योंकि आपको प्लानिंग करनी चाहिए। कभी कितने लोग मुझे पूछते हैं आप एक लेडी आप इतना कुछ कैसे कर लेती हैं, तो द ट्रूथ इज़ आप हर टाइम एक प्लान करना चाहिए कि आज आपका घर का क्या ऑर्डर दिया है उसका भी आपको देना चाहिए, क्या खाना आ रहा है, क्या ये जा रहा है, कैसे होगा, डिपार्टमेंट पे आपकी टीचिंग क्या है आपकी।
जी। जी।
तो एक आप जब तक आप प्लान नहीं करते हो उसका एग्जीक्यूशन नहीं हो सकता है।
बिल्कुल ठीक है।
तो फर्स्ट स्टेप हर एक सब्जेक्ट में आपको प्लानिंग की बहुत ज़रूरत होनी होती है, तभी आप उसको परफेक्टली एग्जीक्यूट कर पाते हो। कोशिश मेरी यही होती है कि मैं सबको खुशी दूं और दूं, और कभी-कभी दिल दुखता है, लेकिन मेरे को भी दिल करता है कि कोई भी मुझसे भी प्यार करे, कोई मुझसे भी पूछे कि आप you know like being in the best of, आपने जैसे पूछा राजीव मोहन की, मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ मेरे पति जो एक टॉप एंटरप्रेनर हैं, बहुत कुछ अमंग द टॉप इन उनमें ऑफ इंडिया लास्ट ईयर उनका नाम आया है, लेकिन उनकी भी सैक्रिफाइस कितनी रही है।
जी। बिल्कुल है, बिल्कुल है।
अगर वो मुझे सपोर्ट नहीं देते कि मैं इस तरीके से पढ़ूं या मैं, तो it would not have been possible.
एब्सोल्युटली।
तो ये क्रेडिट मैं डेफिनेटली चार लोगों को दूंगी। First my family, starting with my father जिन्होंने मुझे ड्रीम करना सिखाया, और उसके बाद my husband, my in-laws, my children, जो you know कभी-कभी मैं अगर कुछ पेरेंट टीचर मीटिंग में नहीं पहुंचती हूँ, वो मैंने इंटरव्यू सुना था नूरी जो कोक की प्रेसिडेंट है, वो बड़ी अच्छा था, तो तब वो बच्चे को भी समझना चाहिए कि शायद माँ किसी और की जिंदगी में किसी और बच्चे के साथ लगी है।
जी। बिल्कुल।
मैं किधर पार्टी में नहीं बैठी हूँ, मैं कभी लाइफ में आ, आ, किट्टी विट्टी ये सब का, का बिलीव नहीं करी हूँ।
बिल्कुल ठीक है।
So that sort of a thing sacrifices, और वो पेशेंट्स और पेरेंट्स जिन्होंने मुझ पे भरोसा किया, और आ, मेरी टीम जिनके बेसिस पे मैं नहीं हम कुछ कर पाए, और मीडिया जिसका इतना बड़ा हाथ रहा है कि जैसे जैसे हमने अचीवमेंट की थी, जैसे वो फर्स्ट हमने ट्रांसप्लांट कैडवर किया, फर्स्ट liver फेलियर किया, फर्स्ट ब्लड ग्रुप किया, फर्स्ट एबीओ किया, फर्स्ट फैक्ट, तो इतने सारे जो achievements first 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 India हुए, चार अचीवमेंट्स वर्ल्ड के फर्स्ट हुए, और उन सबको किसने किसने करा? मीडिया ने।
बिल्कुल।
तो मीडिया की भी बहुत हाथ रहा है कि मुझे सपोर्ट मिला है जिस तरीके से, तो मैं इन सब की शुक्रगुजार हूँ।
जी।
और एंड में फ्रेंड्स, क्योंकि फ्रेंड्स इस सब जगह में नहीं है, लेकिन फ्रेंड्स हैं, जब आप दुखी होते हो तो आप एक मैसेज भेजते हो और उनसे जो एक कंफर्ट जोन आ जाता है, तो हम सबको आ, उस चीज की भी जरूरत है।
देखा है ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, सिलसिला पिक्चर का गाना है, and we hope that as someone who's got many firsts to your credit, you will continue to dream so that you can have many more firsts, because the society needs doctors like you, Dr.
जी।
Neelam Mohan. And let me at the end say two thank yous to you. One, on behalf of all the patients and stakeholders, we express our gratitude and thank you so much for joining us on the program to share your life and journey. Thank you.
So.